नमस्कार, किरंस कीचन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है, फ्रिंस रोज हम अपने खाने में दाल को शामभील करते हैं, लेकिन आज मैं आपके साथ में दाल भजी बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, इसमें हम दाल के साथ पालंगी मिक्स करेंगे, जो कि खाने में बहुत जाब अच्छी लगेगी, अगर आपको भजी रेसिपी अच्छी लगती है, तो प्रीज इसे लाइक कीजिएगा, और अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, तो आईए शुकरते हैं दाल भाजी बनाना, दाल भाजी बनाने के लिए, मैंने एक छोटी साइस की गड़ की पालक की लिए है, इसे साफ करके दोके और काट करके रखा हुआ है, आधा कब तुवर दाल है, जिसे हम अरहर की दाल भी कहते हैं, एक मुठी के करीब चना दाल है, जो की बिल्कुल थोड़ी से हमने लिए है, यह उप्शनल है, अगर आप चाहें तो सिर्फ तुवर की दाल ही ले सकते हैं, या सिर्फ चने की दाल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन में दोनों तरह की दाल मिक्स करूंगी, बारी कटा हुआ हरा धनिया, दो बड़े साइस के टमाटर, एक बड़े साइस की प्यास जिसे मैंने बारी काटा है, दो भरी मिर्च कट करके रखी है, पांच्छे कली लहसुन भी काटके रखा है और तेर इंच का अध्रक का टुकडा इसे भी बारिक कट करके रखा है और छे साथ काली मिर्च और मसाले में नमक, मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, राई, जीरा और एक पिंच हिंक ये सब हम दाल भाजी बनाने के लिए इस्तिमाल कर अधे कंटे के लिए भीगो के रख देंगे मैंने भीगो के रख ली थी यह आप देख सकते हैं आधे कंटे वे ने दोनों दाल भीगा ली है ताकि हमारी सब्जी जल्दी से बन जाएगी सबसे पहले मैंने कूकर ले लिया है और इसमें एक करची खाने का तेल जो भी आप इस्तिमाल करते हैं उसे गरम होने के लिए रख दिया है तेल गरम हो गया है अब इसमें आधा जम मच राई राई अच्छे से चटकने देंगे अब इसमें आधा जम मच राई गींग, काली मिर्ची, और यह हमारा प्याच लेंशन अट्रेकोर हरी मिर्ची, यह सब्ढ़ना दिन्गी यह सब्ढ़ना दिन्गी यह सब्ढ़ना दिन्गी यह सब्ढ़ना दिन्गी ताकि अच्छे से सौफ्ट हो जाए अच्छे से सिक गया है आप देख सकते हैं प्याज ले सुन हरी मिट सब का कलर चेंज हो गया है अब हम इसमे नसाले डाल लेंगे आधा चमच हल्दी पाउडर दो हरी मिट चली थी इसलिए एक तेहाई चमच लाल मिट डाल गी इसे भी मच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें कटे हुए टमास्टे डाल देंगे इसे अच्छे से हिलाते हुए मसाला इसमें मिक्स कर देंगे और अब लो फ्लेम पर इसे दो मिनट के लिए हम सॉफ्ट होने के लिए ढग कर देंगे अब हम इसमें पालक के साथ हो जाएंगे अब हम इसमें पालक केट कर देंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे भी हम दो मिनट के लिए ढपकर लो फ्लेम पर रख देंगे ताकि थोड़ा सा पालक भी हमारा ठीक से सॉफ्ट हो जाए दुखते हैं देखिए हमारा पालक भी बहुत अच्छा साफ्ट हो गया है दाल भाजी खाने में बहुत ही जादा स्वाधिस्ट लगती है कई बच्चे पालक खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप उन्हें दाल के साथ पालक बना कर खिलाएंगे तो निश्चित रूप से व क्योंकि दाल के साथ हमने इसमें सब्जिया मिक्स कर दी है अब हम इसमें दाल डाल देंगे जो कि हमने धो के भीगा के रख लेएं अब इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें आधा चमज करम ओं और देरड चमज में इसमें नमक डाल रही हूं नमक आप अपनी टेस्ट देल्ट के आकॉर मिक्स कर लका कर भाफ शुचल YOURमें और जीतनी दाल ली थी उससे ढ़ाइ गुणा पानी पानी में इसमीं हम मेरी एक श्रीप आ eager बाइनी तो मैं धाई कटोरी पानी इसमें डालूंगी और हम कुकर का ढकन लगा कर दो सीटी लेंगे और पांच मिनट के लिए गेज को लो फ्लेम पर कर देंगे तो हमारी सबजी बनकर विल्कु तयार हो जाएगी क्योंकि हमारी दाल भीगी होई है इसलिए हमें ज्यादा सीटी देन की जरुत नहीं है कि हमारे कुकर किसी की ठंडी हो गई है अब हम इसे खोल लेते हैं कि हमारी कितनी बढ़िया दाल भाजी बनकर तयार हो गई है बहुत अच्छी कुश्वू आ रही है आप देख सकते हैं देखिए और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं अगर इसमें पानी उबाल करो डाल कर रख सकते हैं अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लिया है देखिए हमारी कितने पोस्टिक और साधिस्ट दाल भाजी बन गई है इसमें थोड़ा साहरा धनिया डाल देंगी पालक में आईरन और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो की हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं आप इसे रोटी चावल पराठा सभी के साथ इंजॉय कर सकते हैं इसे एक बार ज़रूर घर पे ट्राइक कीजिए और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ थेंक यू